हरे कृष्णा। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस भगवत गीता के प्रथम सेशन में, फर्स्ट सेशन में आप सभी का बहुत स्वागत है। 18 डेज का कोर्स जो आप लोगों ने सेलेक्ट किया है उसकी जर्नी को, उसकी यात्रा को हम आज यहाँ से प्रारंभ करेंगे। 18 दिन में आप भगवत गीता को समझेंगे। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कौन सी चमत्कारी ज्ञान के द्वारा उसका सारा मोह भंग कर दिया और सही रास्ता दिखाया, वो ज्ञान हमारे कैसे काम आ सकता है, या हम कहाँ स्टैंड करते हैं, हम कहाँ खुद को डिस्टर्ब पा रहे हैं कि हमें खुद को इम्प्रूव करके भगवान के ज्ञान को समझते हुए इस भगवत गीता को साथ लेके, है ना, भगवान सारथी बन के अर्जुन के चले थे और हमारे लिए भगवत गीता दी भगवान ने, ताकि हम उसके सहयोग से अपने जीवन को सुचारू रूप से चला पाए। तो 18 दिन की जर्नी में हम समझ पाएंगे। बहुत सुंदर यात्रा है आप सभी के साथ शुरू हो रही है और मेरी प्रार्थना है आप सभी से, जो भी लोग अभी आज इस सेशन में आए हैं, इस यात्रा को कंप्लीट कीजिएगा, क्योंकि ऐसा होता है बहुत बारी कि हम लोग आते हैं, इंटरेस्ट बनता है, डे वन बहुत अच्छा लगता है, फिर दूसरे दिन ऐसा लगता है नींद आ रही है, सो जाते हैं। मॉर्निंग बैच है तो थोड़ी सी डिफिकल्टीज आप लोग को होंगी, लेकिन क्योंकि आप बहुत विशेष हैं, आपको भगवान ने सेलेक्ट करा है, तो आ, मेरी इस प्रार्थना को मानिएगा और इस जर्नी को कंप्लीट कीजिएगा। बहुत आनंद आपको आने वाला है। मेरा नाम कामिनी है और मैं आपकी 18 दिन की यात्रा में आप सबको सहयोग करूंगी, भगवान का जो संदेश है वो आप तक सही प्रकार पहुंचा सकूं। चलिए तो शुरू करते हैं हमारा आज का अध्याय, है ना। अध्याय है कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में सैन्य निरीक्षण। 18 डेज में हम लोग समझेंगे। इस्कॉन राधा गोविंद मंदिर बेंगलुरु के द्वारा संचालित हो रहा है। तो इसको समझने के लिए बेसिकली क्या है, हमें इसे समझने से पहले जानना होगा स्वामी प्रभुपाद जी के बारे में। श्रील भक्ति वेदांत स्वामी श्रीला प्रभुपाद कौन है? वो फाउंडर आचार्य है ना, हमारे फाउंडर टीचर हैं वो, है ना, इस्कॉन के। उनकी शिक्षाओं पर आधारित है हमारा सारा पाठ्यक्रम। जितना भी हम कुछ पढ़ रहे हैं इस्कॉन के अंदर, जो भी रूल्स रेगुलेशंस फॉलो होती हैं, वो समय में प्रभुपाद जी कृपा से मिले। प्रभुपाद जी ने इतनी मेहनत कर ली अपनी लाइफ में भगवत गीता का, भगवान के नाम का प्रचार करने में, कि आज हम लोग तो बस ये समझ लीजिए कि बिल्कुल इजीली हमारे सामने ना सब कुछ आ गया है और हमें उसको प्लेट है बस और फ्रूट जो है ना उसका टेस्ट लेना है। जितना उस पेड़ को लगाने में मेहनत करनी थी ना, प्रभुपाद जी ने करी, और भगवान की बहुत विशेष कृपा रही कि उन्होंने इसको बहुत बिल्कुल नींव से उन्होंने शुरू करके हमें फला फूला हुआ एक वृक्ष दे दिया है। अब हमें उसके अनुसरण करना है और उस पर चलते जाना है और उससे मिलने वाले फलों का आनंद हमें लेते जाना है। तो जैसे हम सभी जानते हैं ना कि कोई भी कार्य शुरू होता है तो कोई एक व्यक्ति उसके पीछे बहुत प्रमुख होता है जो उसको स्टार्ट करता है। तो वैसे ही थे हमारे श्रील प्रभुपाद जी।
उसमें भगवत गीता के महत्व को जानने से पहले जब तक हम मतलब भगवान की जो वाणी है एज इट इज हमारे पास जो आई है, इससे पहले पता है भगवत गीता बहुत संस्करण आए हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आए हैं, लेकिन प्रभुपाद जी की जो भगवत गीता है उसका नाम है Bhagavad Gita as it is, Bhagavad Gita यथा यथास्वरूप। वो Bhagavad Gita as it is क्यों बोला जाता है? क्योंकि हम लोग इसको, नो हरे कृष्णा, इसको हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को भगवत गीता को प्रभुपाद जी ने उस तरीके से पहुँचाया है कि जो भगवान की वाणी है वो एज इट इज हमारे पास आ रही है। हरे कृष्णा, एक मिनट, हाँ बस यहीं बैठो। तो हम जानेंगे भगवत गीता के बारे में और प्रभुपाद जी के बारे में, थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगर हम प्रभुपाद जी की बात करते हैं, एक सेकंड के लिए मुझे इसको ना म्यूट करना होगा। हरे कृष्णा, सॉरी थोड़ा सा डिस्टरबेंस था। तो मैं बात कर रही थी प्रभुपाद जी की। प्रभुपाद जी अ, मतलब जब एक कोई परम वैष्णव होते हैं ना, तो उनका जो आचरण होता है वो बेसिकली क्या होता है, जब हम कोई आचरण सीखते हैं तो हम लोग बचपन से हमारे अंदर ना नींव आ जाती है। तो ऐसे प्रभुपाद जी थे, उनका जन्म एक वैष्णव परिवार में हुआ था, बहुत सुंदर भक्त थे उनके माता पिता, और उन्होंने वहाँ से सारी चीजें सीखी। जो रथ यात्रा हम आज देखते हैं, भगवान रथ पर आसीन होते हैं और जगन्नाथ यात्रा निकलती है, वैसी रथ यात्रा मात्र पाँच साल की अवस्था में प्रभुपाद जी ने अपने घर में आयोजन करा था, अपने पिता से जिद करी थी और उन्होंने सारा अरेंजमेंट करके दिया। तो प्रभुपाद जी ने भगवान की बहुत सुंदर यात्रा निकाली थी। तो बचपन से ही जो एक वैष्णव परिवार में जन्मे, सारे भक्ति के क्वालिटीज उनके अंदर आती गई। पिता बहुत सुंदर वैष्णव थे और सब कुछ उन्हें सिखाते गए। धीरे धीरे प्रभुपाद जी बड़े हुए। मैं एक बहुत छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे रही हूँ प्रभुपाद जी के बारे में आपको, ठीक है, क्योंकि बहुत जरूरी है जानना इसलिए। जब बड़े हुए तो बहुत संत महात्मा उनके घर आते थे। एक दिन उनके फ्रेंड बोले कि आप एक काम करो, यहाँ बहुत सुंदर ना एक बहुत अच्छे संत आए हैं, बहुत अच्छे ही बिल्कुल विशेष संत आए हैं, मैं उनसे आपका आपको मिलवाना चाहता हूँ। एक्चुअली जाना उनके फ्रेंड चाहते थे, पर वो अकेले नहीं जाना चाह रहे पा रहे थे। तो उन्होंने बोला कि मैं प्रभुपाद जी को लेके जाऊँगा। तो प्रभुपाद जी ने उनको जाने से मना कर दिया कि नहीं, मेरे यहाँ तो संत महात्मा आते रहते, मैं बहुत संतों के दर्शन करता हूँ। तो उनके फ्रेंड ने उनको बहुत इंसिस्ट करा, तो प्रभुपाद जी ने एग्री करा जाने के लिए, और वो गए और वो मिले किनसे? श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी महाराज से। जब वो उनसे मिले, ये कौन थे? ये जो संत थे ये उनके गुरु थे, है ना। और उनको दर्शन करते ही प्रभुपाद जी के मन में ना एक अलग सी फीलिंग आई कि ये तो बहुत विशेष व्यक्ति हैं। जैसे ही प्रभुपाद जी के गुरु महाराज ने उनको देखा तो देखते ही उनके भी मन में ये फीलिंग आई कि ये तो बहुत विशेष व्यक्ति है जो मेरा जो मिशन है, जो मैं करना चाह रहा हूँ, उसको पूरा करेगा, मेरे कार्य में सहयोग करेगा। दोनों एक दूसरे को देखते ही जान गए। और एक फर्स्ट मीटिंग हुई, उसमें उन्होंने बोल भी दिया श्रील प्रभुपाद जी के गुरु ने कि आप क्यों नहीं भगवत गीता का प्रचार करते और क्यों नहीं आप भगवत गीता को विदेशों में जाके, आपको इतनी अच्छी English पे आपकी लैंग्वेज पे कंट्रोल है, आपकी पकड़ है, तो आप क्यों नहीं जाके बाहर की कंट्रीज में भगवत गीता का प्रचार करते हो। तो प्रभुपाद जी उस समय पे ग्रेजुएशन या तो शायद स्टडी कुछ, कुछ कर रहे थे, तो हाँ ग्रेजुएशन ही चल रहा था उनका। तो तब प्रभुपाद जी ने बोला कि मैं अभी उस समय वो एक्चुअली छोड़ चुके थे, क्योंकि थोड़ा सा ना अंग्रेजों का उस समय चल रहा था कि हम लोग स्टडीज में उनकी डिग्रीज नहीं लेंगे, इस तरीके से कुछ माहौल बना हुआ था। और प्रभुपाद जी गांधी जी के आंदोलन को सहयोग करना चाहते थे। फिर दोनों की बातें हुई, मिलना जुलना हुआ, तो वो दोनों एक दूसरे को समझे और प्रभुपाद जी जो थे वो अपने गुरु के मिशन में कनेक्ट हो गए, कनेक्ट हो गए और वो यात्रा उन्होंने शुरू कर दी। तो गुरु का आदेश था, क्या आदेश था कि आप जाओ और पाश्चात्य देशों में यानी वेस्टर्न कंट्रीज में जाकर भगवान के नाम का प्रचार करो। प्रभुपाद जी उस समय तो पॉसिबल नहीं था प्रभुपाद जी के लिए जाना, उनकी फैमिली वगैरह सब कुछ थी, काफी चीजें लाइफ में होती हैं ना, तो वो उस समय नहीं कर पाए। लेकिन अपने गुरु के मिशन को धीरे धीरे बढ़ा रहे थे। एक समय जब आया जब प्रभुपाद जी पता है कितनी एज के हो गए थे, सेवेंटीज में आ गए थे, है ना। सेवेंटीज की एज में जब प्रभुपाद जी आ गए तो प्रभुपाद जी को लगा कि अरे मेरे गुरु का आदेश था कि मुझे पाश्चात्य देशों में जाना है और ये जर्नी को शुरू करना है, भगवान के नाम का प्रचार करना है। हम यहाँ पे तो कर ही रहे थे, लेकिन मुख्य बात जो थी वो ये थी कि वो बाहर जाके उनका प्रचार करना चाहते थे। तो 1965 में वो कार्गो शिप से गए थे अमेरिका, है ना, न्यूयॉर्क सिटी उन्हें पहुँचना था। और 1965 में जब वो 70 वर्ष से प्लस वाली आयु में चल गए, आ गए थे, तब कार्गो शिप क्या होता है कि आप सभी जानते हो सामान जाने का एक रास्ता होता है ना, उसमें हम लोग ट्रैवल नहीं करते, लेकिन कोई और सोर्स नहीं था। बहुत रिक्वेस्ट करने पे उनके एक, एक शिष्या थी, उनकी एक कंपनी थी जिसके कार्गो शिप्स चलते थे, बहुत रिक्वेस्ट करने पे उन्होंने उनको भेजा। वो नहीं चाहती थी प्रभुपाद जी को कष्ट हो।
लेकिन प्रभुपाद जी को उस जर्नी में तीन हार्ट अटैक आए, आप लोग जानते हैं। और वो तीन हार्ट अटैक उन्होंने बहुत मतलब फेस जब करे तो एक जब लास्ट उनको हार्ट अटैक आया तो उन्हें ऐसा लगा कि भगवान ना उनकी जो शिप है उसको चला रहे हैं और भगवान ने उनको पूरे मतलब अपने जो है साक्षात स्वरूप में दर्शन दिए हैं। तो उन्हें ये रियलाइज हो गया कि भगवान का ही ये मिशन है और भगवान ही मुझसे ये सारी चीजें कराना चाहते हैं। बहुत कष्ट झेलते हुए प्रभुपाद जी ने वहां पे भगवान के नाम का प्रचार करना प्रारंभ करा और 1966 में क्या हुआ, इस्कॉन की स्थापना वहां पर हो गई और प्रभुपाद जी का जो मिशन था वहां से चलना शुरू हो गया। बहुत बड़ी स्टोरी है, आप पढ़ेंगे प्रभुपाद के नाम से एक बुक आती है, बहुत कुछ है उसमें जानने के लिए। तो छोटा सा ब्रीफ दे रही हूँ कि कैसे कैसे कष्ट। उस समय पता है आपको मात्र चालीस रुपए प्रभुपाद जी की जेब में थे, है ना, पॉकेट में चालीस रुपए थे जिन्हें लेके आज एक बच्चा एक टॉफी चॉकलेट मतलब चॉकलेट लेने जाए तो भी वो एक्सपेंसिव आती है, आइसक्रीम्स नहीं आती बच्चों के लिए, है ना। प्रभुपाद जी चालीस रुपए लेकर वहां गए थे और कुछ उनके ग्रंथ थे जो उन्हें लेकर वहां पे गए थे। और वहां से इस वृक्ष को इतना बड़ा कर देना कि आज देशों में विदेशों में आप ये देखिए 108 मंदिर तो प्रभुपाद जी ने खुद अपने आप बना दिए थे। और अब कितने सारे मंदिर हैं इस्कॉन के, है ना, सब जगह संस्था बहुत अच्छे से कार्य कर रही है, भगवान श्री कृष्ण के भक्तों को मतलब ये कहते हैं कनेक्ट कर रही है और सबको भगवान का ज्ञान और प्रचार करने में बहुत ज्यादा सहयोग कर रही है। तो इतना बड़ा वृक्ष कहना उसमें कोई बात ही नहीं होगी, बहुत छोटी सी संज्ञा है वृक्ष तो। प्रभुपाद जी ने इतनी मेहनत करी है और ये सब कुछ हमारे लिए प्रस्तुत करा है। और आज वो बेनिफिट ये कह लीजिए अपॉर्चुनिटी चल के ना आपके पास आ गई है, आपके घर आ गई है। ऑनलाइन आप बैठ कर ये कनेक्ट कर पा रहे हैं और जान पा रहे हैं प्रभुपाद जी के बारे में, भगवत गीता के बारे में सुनेंगे तो ये तो बहुत ही ज्यादा सुंदर हमारे लिए एक ये कह लीजिए स्वीकृति भगवान ने हमें भेज दी है कि हम सब कुछ जान पाए। चलिए तो लेक्चर अब मैं ज्यादा नहीं दूंगी, आगे बढ़ेंगे, इंटरेस्टिंग करेंगे क्लास को। प्रभुपाद जी ने वहां पे ना केवल मतलब ये कहते हैं यही नहीं करा, प्रचार करा था, प्रचार का माध्यम जो था वो बुक्स डिस्ट्रीब्यूशन भी था। प्रभुपाद जी ने बहुत सारे ग्रंथ लिखे और उसमें से एक तो बहुत पॉपुलर था बैक टू द गॉडहेड, उससे बहुत सारे लोग कनेक्ट हुए और प्रभुपाद जी के साथ उनकी यात्रा में शामिल हुए। तो ये विग्रह हैं इस्कॉन राधा गोविंद मंदिर बेंगलुरु के, श्री राधा गोविंद की जय, जहां से हमारा ये प्रोग्राम संचालित हो रहा है और आप इसका लाभ ले पा रहे हैं। इस्कॉन मैंगलोर स्थित है, है ना। इस्कॉन मैंगलोर जो है बेसिकली वो काफी टाइम से, कोविड के टाइम से ये सारे के सारे जो हमारे ऑनलाइन सेशंस हैं इनको कराता है और बहुत सारे लोग इसका लाभ ले चुके हैं। तो भगवत गीता को जानने से पहले, अगर भगवत गीता पे आ जाते हैं, भगवत गीता की बात करते हैं, भगवत गीता को जानने से पहले उसका महत्व या उसका महात्म्य जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। भगवत गीता एक महाकाव्य ग्रंथ है, आप सबको पता होगा महाभारत का हिस्सा है। महाभारत के एक महाभारत का एक छोटा सा पोर्शन है जिसमें भगवत गीता है। तो कह लीजिए कि एक बड़े, बहुत बड़े जलाशय में एक अमृत कलश है भगवत गीता, है ना। ये क्या करता है, हमारी सारी समस्याओं का समाधान करता है। महात्मा गांधी तक भी जब अपनी किसी समस्या से ग्रस-, ग्रसित होते थे, वो क्या करते थे, भगवत गीता को उठाते थे और उसमें से अपने लिए एक प्रेरणा ले लेते थे, उसमें से अपने लिए कुछ निकाल लेते थे कि मुझे मतलब यहाँ से सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो वो भगवत गीता को मतलब यूज करते थे। अल्बर्ट आइंस्टीन का नाम किन्होंने नहीं सुना है। अल्बर्ट आइंस्टीन भगवत गीता को आ, मतलब बेसिकली वो बताते हैं कि वो भगवान को जब मानते हैं, वो बोलते हैं कि मुझे ना ताज्जुब ये होता है जब मैं देखता हूँ कि कितने भी ये लोग शोध कर लें, कितने भी ये लोग आगे के लिए कुछ नए नए आविष्कार कर लें, लेकिन जब इस ब्रह्मांड की संरचना को देखते हैं तो इनको भी आज आश्चर्य होता है कि भगवान ने इतने सुंदर ब्रह्मांड की रचना कैसे करी। तो साइंटिस्ट भी इस बात को मान रहे हैं कि कहीं ना कहीं भगवान है, और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे, मैं तो ये दो नाम आपको बता रही हूँ। तो भगवत गीता एक विशाल ग्रंथ है ना, जैसा हम सभी जानते हैं, और अगर हम इसकी सिस्टमेटिक स्टडी करते हैं तो इसमें कितना समय लगेगा, आप सभी स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक वर्ष का समय लगेगा। आप बोलेंगे कि अभी एक वर्ष लगने वाला है तो आप 18 डेज में हमारे संग क्या करोगे, है ना, 18 डेज में भगवत गीता कैसे पढ़ा सकते हो। तो हम लोग आपको क्या करेंगे, 18 डेज में एक बेसिक क्लियर करेंगे आप लोगों का, जिससे हम भगवत गीता के लिए अंडरस्टैंडिंग बना पाए। डीप स्टडी में डेफिनेटली 1 ईयर लग जाता है, लेकिन 18 दिन वो है जिसमें अभी तक हमने कुछ नहीं समझा, लेकिन आज से वो 18 दिन जो शुरू हुए हैं उसमें भगवत गीता को अच्छे से समझ पाओगे और एक पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि राइट वे में भगवत गीता कह क्या रही है, इसका संदेश है क्या। और फिर उसका जब एनालिसिस आप करोगे, डीप स्टडीज में जब आप जाओगे तो आप उसका सही मीनिंग जान पाओगे। लेकिन उसके लिए एक बेस, जैसे कि नर्सरी बहुत आवश्यक है ना आगे की हायर क्लासेस में जाने के लिए, तो बेस क्लियर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। 18 डेज में हम वो प्रयास करेंगे जिसमें भगवान और अर्जुन के बीच जो भी कुछ बातें हुई हैं वो सब आप समझेंगे और आप तैयार हो जाएंगे आगे के व्यवस्थित अध्ययन के लिए। तो आ, ये जो रहस्यमय यात्रा है इसमें आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं भगवत गीता की इस जर्नी को, है ना। हरे कृष्णा, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। भगवत गीता की जर्नी को शुरू करेंगे, उसके साथ साथ उस जो ये ग्रंथ है भगवत गीता ना, ग्रंथ अवतार है, इसका महत्व जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसकी वैल्यू क्या है। तो आदि गुरु शंकराचार्य जी ने बहुत सुंदर महिमा का वर्णन करा है अपने शब्दों में, भगवत गीता को मतलब एक तरीके से वर्णित करा है। क्या कहते हैं, गीता शास्त्रम इदम पुण्यम ये पठेत प्रयता पुमाना विष्णु पादम अवाप्नोति भय शोकादि वर्जिता। भगवत गीता दिव्य साहित्य है, इसे ध्यानपूर्वक जो पढ़ता है, इसके आदेशों का पालन करता है, भगवान विष्णु का आश्रय प्राप्त करता है और सभी भय से चिंता मुक्त हो जाता है। आगे क्या कहते हैं, यदि कोई भगवत गीता को निष्ठा तथा गंभीरता के साथ पढ़ता है तो भगवान की कृपा से उसके सारे पूर्व दुष्कर्मों के फलों से का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो भगवत गीता पढ़ने का लाभ देखिए, हम सभी कोई ना कोई पाप और पुण्य नित्य करते रहते हैं और पुराने करके आए हुए हैं, है ना। तो अगर हम भगवत गीता पढ़ते हैं तो हम इस पाश में नहीं बंधेंगे। आगे क्या कह रहे हैं, मलिन मोचनम पुंसम जल स्नानम दिने दिने सकृत गीतामृतम स्नानम संसारम मलनाशनम। मनुष्य जल में स्नान करके नित्य अपने को स्वच्छ कर सकता है, लेकिन यदि कोई भगवत गीता रूपी पवित्र गंगा के जल में एक बार भी स्नान कर ले तो वो भौतिक जग जीवन के भव सागर की मलिनता से सदा सदा के लिए मुक्त हो जाता है। तो हम बाहर से स्नान करते हैं, अपने शरीर को क्लीन कर लेते हैं ना, लेकिन जब हम भगवत गीता का स्नान करेंगे, उसके, उसको पढ़ेंगे, तो भगवत गीता के अमृत में स्नान करेंगे और इससे क्या पवित्र होगा, इससे हमारी आत्मा पवित्र हो जाएगी और उसके जो पाप कर्म है, उसके जो बंधन है वो कट जाएंगे और हमें बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि भगवत गीता भगवान के श्री मुख से निकली है, अतएव किसी अन्य वैदिक साहित्य को पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं रहती। केवल भगवत गीता ही ध्यान पूर्वक तथा मनोयोग से श्रवण कर, पठन करना चाहिए। केवल एक ही पुस्तक भगवत गीता ही पर्याप्त है, क्योंकि ये समस्त वैदिक ग्रंथों का सार है। इसका प्रवचन भगवान श्री कृष्ण ने किया है। श्रुति और स्मृति दो प्रकार के शास्त्र होते हैं, भगवत गीता दोनों की कैटेगरी में आती है, ठीक है। और भगवत गीता क्या है, सारे वेदों का सार है, है ना। महाभारत का एक छोटा सा अंश कह लीजिए जिसमें गागर में सागर भरा हुआ है। और अगर भगवत गीता को जीवन में आपने समझ लिया, आप मोटिवेटर्स देखते हो, बेसिकली मैक्सिमम मोटिवेटर्स जो हैं वो भगवत गीता को फॉलो करते हैं और उसी से हमें सिखाते हैं, और हम भगवत गीता को छोड़ के और उनको सुनने के लिए जाते हैं ना। तो हमें भगवत गीता को अगर सही प्रकार समझ ले तो हमारा जीवन निश्चित ही बिल्कुल सही ट्रैक पर आ जाएगा। जो गंगा जल पीता है वह मुक्ति को प्राप्त करता है, उसके लिए कोई, उसके लिए क्या कहा जाए जो भगवत गीता का अमृत का पान, पान करता है, जो भगवत गीता महाभारत का अमृत है और इसे भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं सुनाया है। यह गीता उपनिषद भगवत गीता जो समस्त उपनिषदों का सार है, गाय के तुल्य है। इसकी तुलना किससे करी गई है? गाय से करी गई है। ग्वाल बाल के रूप में विख्यात भगवान श्री कृष्ण इस गाय को दूह रहे हैं। तो दूध कौन निकाल रहा है इसका? भगवान श्री कृष्ण निकाल रहे हैं। अर्जुन कौन है? अर्जुन बछड़ा है ना, जो उसका आनंद ले रहा है। शुद्ध भक्त भगवत गीता के अमृत में दूध का पान करने वाले हैं और हम भी इसी भगवत गीता के दूध का पान करने वाले हैं, यानी कि इस अमृत को सुनने वाले हैं और ये हमें लाभ देने वाला है। आज के युग में लोग एक शास्त्र, एक ईश्वर, एक धर्म तथा एक वृत्ति के लिए अत्यंत उत्सुक हैं। अतएव सारे विश्व के लिए केवल एक शास्त्र भगवत गीता हो, सारे विश्व के लिए एक ईश्वर हो, देवकी पुत्र श्री कृष्ण, एक मंत्र, एक प्रार्थना हो, उनके नाम का कीर्तन, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो ये कौन कह रहा है? ये कह रहे हैं शंकराचार्य जी, आदि गुरु शंकराचार्य जी इस बात का वर्णन कर रहे हैं और इस महिमा को बताते हुए हमें भगवत गीता को स्टार्ट करने का आदेश दे रहे हैं। तो अर्जुन विषाद योग है ना, या कुरुक्षेत्र में सैन्य निरीक्षण, ये हमारा आज का प्रथम अध्याय शुरू करते हैं। हरे कृष्णा। चलिए, अभी तक था एक बेसिक इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको बताई, ब्रीफ इंट्रोडक्शन और उसका महत्व समझाया। यहाँ से हम अपना अध्याय शुरू करेंगे।
तो भगवत गीता में आप ना चार वॉइसेस सुनते हैं, ठीक है। किन किन की आवाजें आती हैं भगवत गीता में, कोई गैस कर सकता है? हरे कृष्णा,
धृतराष्ट्र,
हरे कृष्णा।
अर्जुन, भगवान और
भगवान श्री कृष्ण, अर्जुन और हरे संजय,
संजय।
संजय और धृतराष्ट्र।
संजय, धृतराष्ट्र। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो चार आवाजें हम सुनते हैं भगवत गीता में।
धृतराष्ट्र।
Thank you so much, Hare Krishna. तो चार, सबसे पहला श्लोक कौन शुरू कर रहे हैं? धृतराष्ट्र शुरू कर रहे हैं। चार, भगवान ने 574 श्लोका बोले हैं, अर्जुन ने 84 श्लोकास बोले हैं, संजय ने 41 श्लोकास बोले हैं और धृतराष्ट्र ने एक श्लोका बोला। ये 700 श्लोका का हमारा भगवत गीता है, जिसमें से एक श्लोक, मात्र एक श्लोक किसने बोला? धृतराष्ट्र ने बोला। धृतराष्ट्र कौन है? धृतराष्ट्र वहां के महाराज थे, कहाँ के? हस्तिनापुर के। और वो उनका बैकग्राउंड समझा देती हूँ क्या था। लालच था कि मुझे किसी भी प्रकार राज्य मिल जाए, वो अंधे थे, है ना। तो उनको अपने साम्राज्य का बहुत लालच था। तो वो तो बहुत ज्यादा, वो उन्होंने क्या करा, अपने भाई के एब्सेंस में जब तक बच्चे बड़े हुए उन्होंने राज्य को राजा की तरह से चलाया। लेकिन अभी क्या था, राज्य जो था वो किनके हाथ में जाने वाला था, क्योंकि युधिष्ठिर महाराज बड़े थे तो उनके हाथ में जाने वाला था। उसको टेंशन हो गई कि ये तो मेरे से छिन जाएगा। तो अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग उन्होंने ऐसे करी कि उनके मन में राज्य को पाने की लालसा बढ़ा दी, है ना। फिर क्या हुआ, फिर धूर्त क्रीड़ा हुई, यानी कि वहां जुआ खेला गया, जिसमें फोर्सफुली इनवाइट करा गया किसको, युधिष्ठिर महाराज को। सब लोग सोचते होंगे ना कि युधिष्ठिर महाराज गए क्यों भाई, मना भी तो कर सकते थे, उन्होंने इतना बड़ा मतलब यही सारा प्रोग्राम हो गया और महाभारत हो गई, मना नहीं कर सकते थे क्या? जब एक राजा का आदेश होता है ना तो राजा के आदेश को टाला नहीं जाता, ठीक है। तो इसी वजह से, क्योंकि एक राजा का आदेश था, धृतराष्ट्र का आदेश था, तो महाराज को जाना पड़ा, युधिष्ठिर महाराज को, और जाकर उनको द्रुत क्रीड़ा में शामिल होना पड़ा। रिजल्ट क्या हुआ ये आप सब जानते हैं, महाभारत का युद्ध हुआ। लेकिन बेसिकली ये युद्ध जो था ना, ये पूरी, ये देखा जाए तो ये एक प्रकार से एक प्लानिंग थी भगवान की, है ना। और भगवान भगवत गीता को हम सबके सामने लाना चाहते थे, इसलिए ये भगवत गीता भगवान ने ये सब कुछ प्लान करा था। अब आप बोलोगे कि भगवान को क्या पड़ी थी, भगवान भी तो किसी पेड़ के नीचे बैठ जाते और अर्जुन से कहते, या फिर अपने महल में बैठते, बिल्कुल शाही तौर पे बैठते, और उनके पास सारे पकवान होते, सेवक लगे हुए होते उनकी सेवा करने के लिए, और बोलते अर्जुन आ जाओ बैठो, मैं तुम्हें भगवत गीता सुनाता हूँ, ये भी खाएंगे वो भी खाएंगे और मैं तुम्हें भगवत गीता सुनाऊंगा। ऐसा भी तो हो सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ ऐसा? क्योंकि हमारी लाइफ ना उतनी इजी नहीं है, हमारी लाइफ बहुत डिफिकल्ट है, है ना। हम लोग बहुत सारी उलझनों में उलझे हुए हैं। भगवान ने किनको चुना भगवत गीता सुनाने के लिए? अर्जुन को। अर्जुन कौन है? एक तो योद्धा है जो हमेशा युद्ध के लिए तत्पर रहता है, दूसरा अर्जुन एक गृहस्थ है, है ना। गृहस्थ कौन? जिसके साथ बहुत सारी चिंताएं और समस्याएं लगी रहती है। ब्रह्मचारी का काम है, सन्यासी का काम है भगवान के नाम का जप करना, स्टडीज करना, है ना। दोनों लोग अपने अपने कामों में बिजी रहते हैं। लेकिन जो गृहस्थ व्यक्ति होता है, जो मतलब एक तरीके से घर के बंधन में जुड़ा हुआ है, जो संसार से कनेक्ट है, उसकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और वो उसके संग कैसे डील करेगा, इसलिए भगवान ने अर्जुन को चुना। और क्योंकि ये जो सिचुएशन है, जब हम एक हम बैठे होते हैं युद्ध के एरिया में या फिर एक द्वंद्व हमारे मन में चल रहा होता है, तो क्या होता है कि हम बहुत परेशान होते हैं, हम बिल्कुल कूल एंड काम नहीं है। आज तो आप बिल्कुल कूल एंड काम होके भगवत गीता सुन रहे हो, लेकिन उस समय जो सिचुएशन होती है जब हम परेशान होते हैं तो क्या होता है, है ना, तब हम उस परिस्थिति से कैसे निकलेंगे और कैसे मन को शांत करेंगे, सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए भगवत गीता कहाँ सुनाई गई, युद्ध के मैदान में। तो एक इनकी आ, सारी योजना थी, भगवान की योजना थी। ये सारी चीजें क्यों बता रही हूँ, ताकि आपका इंटरेस्ट बने भगवत गीता में, है ना, ये बहुत जरूरी है जानना। धृतराष्ट्र ने एकमात्र श्लोक को बोला। धृतराष्ट्र का मीनिंग जानते हो आप लोग? धृत का मतलब होता है एक तरीके से समझ लीजिए अंधा, और दूसरा राष्ट्र तो आप सब जानते ही है ना। तो उसका जो नेतृत्व था ना, वो भी एक तरीके से बिल्कुल वो अंधे राजा की तरह ही कार्य कर रहा था। वो आंखों से अंधा था, लेकिन ना वो बुद्धि से भी कहते हैं कि अंधा था, है ना। उसको लालच था उसके मन में और उसको कुछ नहीं चाहिए था, उसको सिर्फ और सिर्फ राज्य की लालसा थी। एकमात्र श्लोक बोलते हैं और सुनिएगा जरा ध्यान से क्या बोलते हैं। धृतराष्ट्र उवाचा धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। धृतराष्ट्र ने कहा, हे संजय, धर्मभूमि कुरुक्षेत्र में युद्ध की इच्छा से एकत्र हुए मेरे तथा पांडु के पुत्रों ने क्या किया? तो अभी क्या कह रहा है, डाउट देखिए। हे संजय, मेरे और मेरे जो पांडु के पुत्र हैं, मेरे पुत्र भी हैं और पांडु के पुत्र भी हैं, तो अपने जो पुत्र हैं वो तो कुरु हो गए और पांडु के पुत्र पांडु के पुत्र हो गए, यानी भाई के पुत्र उस युग उस कुल में नहीं आते, है ना। तो उन्होंने क्या किया, अभी इनसे पूछो कि अभी युद्ध के लिए एकत्र हुए हैं तो क्या करेंगे भाई, युद्ध ही करेंगे ना। लेकिन इनको डाउट हो रहा है। क्यों डाउट हो रहा है? क्योंकि वर्ड का क्या आया है सबसे ऊपर आप देखो, उन्होंने बोला धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र। धर्म क्षेत्र क्या है? जो कुरुक्षेत्र है जहां ये युद्ध लड़ा गया था वो एक धर्म का स्थान है। कुरु महाराज एक हुए थे, उन्होंने अपने बॉडी का सेक्रीफाइस किया था और एक वरदान प्राप्त किया था कि वहां जो भी धर्म के कार्य करे जाएंगे उनका फल बहुत गुना प्राप्त होगा, है ना, और वो सारे कार्य सफल होंगे। और ये जो युद्ध लड़ा जाना था इसमें साक्षात भगवान थे, है ना, और ये धर्म और अधर्म के साथ कनेक्ट होने वाला था। तो उसको डर ये था कि वो तो बहुत पवित्र स्थान है, तो मेरे बच्चे जो हैं वो कहीं इस पवित्र स्थान के इफेक्ट में ना आ जाए और युद्ध करने से मना ना कर दें। इसलिए उसको टेंशन हो रही थी कि मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या करा। दूसरा काम वो क्या कर रहा है, डाइवर्जन कर दिया उसने, फैमिली को ही डिवाइड कर दिया, अपने बच्चे कर दिए और दूसरे उसके पांडु के बच्चे कर दिए। अभी क्या एक ही परिवार के बच्चे जब आते हैं तो कहते हैं हमारे बच्चे हैं ना, या हमारे परिवार के बच्चे, हमारे कुल के बच्चे, ऐसे बोला जाता है। ऐसे तो ना कहा जाता है कि मेरे बच्चे हैं, मेरे भाई के बच्चे हैं और ये दोनों अलग अलग हैं और ये एक साथ नहीं हो। क्या कहते हैं, जैसे कहते हैं ना कि दूध में नींबू निचोड़ दिया, तो क्या कर दिया, दूध का पनीर बना के तो सारा अपने पास रख लिया और पानी को हटा के एक तरफ कर दिया। वो कार्य किन्होंने करा, धृतराष्ट्र ने करा, है ना।
और पूछ रहे युद्ध की इच्छा से एकत्र हुए मेरे और पांडु के पुत्रों ने क्या किया। डर उसे क्या था कि मेरे जो बच्चे हैं वो उस पवित्र क्षेत्र में, जैसे वो होता है ना वीड बोलते हैं ना, खरपतवार जो होती है, अनवांटेड जो पौधे जो उग जाते हैं हमारे किसी खेती में या हमारे गमलों में जो आ जाते हैं ना, जिन्हें हम उखाड़ के ऐसे फेंक देते हैं। जब मेन जो पौधा होता है उसको हम रखते हैं, या मेन जो हमारी फसल होती है उसको हम रखते हैं, फालतू की चीजों को उखाड़ उखाड़ के फेंक देते हैं। तो उसको टेंशन ये हो रही थी कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि ये जो धर्म क्षेत्र है इतना सुंदर, यहाँ पे सारे कार्य सफल होते हैं, और जो मेरे बच्चे हैं ये तो एक अनवांटेड वीड की तरह है, कहीं ऐसा ना हो इन्हें उखाड़ के फेंक दिया जाए। तो ये जो टेंशन थी, आप सोचो इस फर्स्ट श्लोका में एकमात्र श्लोका जो इसने बोला, इसके बाद अब सारे श्लोका भगवान और बाकी सब लोग बोलेंगे, तो इसको टेंशन आ गई कि अभी क्या होने वाला है, बहुत परेशान हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं। एक कैरेक्टर मैंने आपको इंट्रोड्यूस कर दिया धृतराष्ट्र का, दूसरा कैरेक्टर आता है यहाँ पे किनका, दुर्योधन। वो अपने पिताजी से भी चार कदम आगे था। संजय, पहले बात तो संजय ही बोलता है। संजय ने कहा, हे राजन, पांडुपुत्रों द्वारा सेना की व्यूह रचना देखकर राजा दुर्योधन ने अपने गुरु के पास गया और ये शब्द कहे। तो दुर्योधन, संजय जो था वो समझदार था, वो समझ गया कि राजा जो है ना वो विचलित हो रहा है और वो क्या चाहता है कि उसका ही जो बेटा है वो क्या बने, वो राजा बने। तो वो क्या कर रहा है, वो राजा को समझा रहा है और क्या कह रहा है, दुर्योधन, राजा दुर्योधन अपने गुरु के पास गया। अभी दुर्योधन राजा बना नहीं है, राजा बनेगा, लेकिन उसने पहले ही इंडिकेट क्या कर दिया, राजा दुर्योधन, ताकि जो वो है धृतराष्ट्र है उसके मन में थोड़ी सांत्वना आ जाए और वो थोड़ा सा खुश हो जाए। उसको खुश करने के लिए राजा कह दिया किसको, दुर्योधन को। अब ये जो दुर्योधन था, अब इसका कैरेक्टर समझो, ये दुर्योधन इतना सेल्फिश बंदा था, इतना एरोगेंट था कि इसने ना मतलब इसको बड़े छोटे की कोई रिस्पेक्ट ही नहीं थी। और पता है बहुत ही ज्यादा क्या कहते हैं उसको, डिप्लोमेटिक था, बहुत ही ज्यादा ना मतलब एक तरीके से अपने काम को बनाने वाला व्यक्ति था। जाता है और अपने आचार्य से क्या बोलता है, हे आचार्य, पांडुपुत्रों की विशाल सेना को देखो जिसे आपके बुद्धिमान शिष्य द्रुपद के पुत्र ने इतने कौशल से व्यवस्थित करा है। मतलब अपने आचार्य को वो टीज कर रहा है, तो गुरु को गुरु का दर्जा ना देके उसको ताना मार रहा है। कहता देखो देखो तुमने समझाया था ना इस द्रुपद को, देखो तुमने ही तो सिखाया था द्रुपद को। अब द्रुपद कौन है आप बोलोगे, द्रुपद कौन है, द्रौपदी का भाई है ना, है ना, द्रुपद को जानते हो आप। वो उसका वो उत्पन्न ही इसलिए हुआ था ताकि द्रोणाचार्य का वध कर सके, है ना। तो इसकी भी स्टोरी है, कभी मैं आपको सुनाऊँगी। तो वो कहता है देखो ये जो आपका वध करने वाला है, इसको आपने क्या करा था, आपने इसको सब कुछ सिखा दिया, अब सब सिखा दिया और वो आज हमारे सामने क्या कर रहा है, उतना सुंदर डिजाइन बना के खड़ा हो गया, चक्र व्यूज बना के, और व्यूज होते हैं बेसिकली, चक्र तो नहीं होते, वो कभी वज्र होता है कहीं और होता है। तो वो इतनी सुंदर संरचना करके खड़ा हो गया, कितना सुंदर डिजाइन में उसने खड़ा करा है अपने सैनिकों को, देख लो तुमने ही सिखाया था ना, अब ये हमें मारेगा। तो वो टीज कर रहा है, किसको कर रहा है, अपने गुरु को। वो भूल गया कि बड़ा कौन है छोटा कौन है ना, वो भूल गया कि मुझे किस रिस्पेक्ट में बात करनी है, वो भूल गया कि गुरु का सम्मान क्या होता है, उसको बिल्कुल भी नहीं पता। वो एरोगेंट व्यक्ति है, और अपनी अभिलाषा को पूरा करने के लिए द्रोणाचार्य की तो मजबूरी थी क्योंकि वो उसके साथ थे, हालांकि गलत ही था, जब सामने भगवान थे फिर भी वो उसका साथ दे रहे थे, लेकिन यहाँ सुन रहे हैं और कोई जवाब भी उसको नहीं दे पा रहे हैं। इसकी आंखें देखो जरा कैसे निकल के आ रही है और कितनी गंदी तरीके से वो अपने गुरु को डांट रहा है। तब कुरु वंश के वयोवृद्ध परम प्रतापी वृद्ध पितामह ने सिंह की गर्जना किसी ध्वनि करने वाले अपने शंख को उस स्वर में बजाया जिससे दुर्योधन को हर्ष हुआ। अब एक नेक्स्ट क्या आ गया इंट्रोडक्शन किनका आ गया? पितामह। कौन पितामह? भीष्म पितामह, जिनकी क्या था, भीष्म पितामह जो थे उनकी प्रतिज्ञा थी कि मैं जो ये है हस्तिनापुर का शासन है इसकी हमेशा सेवा करूंगा। इस वजह से प्रतिज्ञा लिए हुए थे, इसलिए गलत के साथ भी खड़े हुए थे, अपनी प्रतिज्ञा को ना तोड़े इसलिए खड़े हुए थे, है ना। और उन्होंने क्या करा कि अब जब देखा कि दुर्योधन जो है वो पागल हुए जा रहा है, उन्होंने क्या करा, उन्होंने एक शंख बजा दिया। शंख बजाने का मतलब क्या होता है युद्ध में, आप सब जानते हो कि अब युद्ध की घोषणा हो गई, युद्ध स्टार्ट होने वाला है। उन्होंने तो उसको प्लीज करने के लिए शंख बजाया था, वहां तो ये समझा गया कि भाई शंख बज गया है और अब युद्ध होगा। तो जैसे ही इधर वाली पार्टी ने शंख बजाया, दुर्योधन बड़ा खुश हो गया, भाई चलो युद्ध होने वाला है। तो सामने वाली पार्टी कोई कमजोर थी, वहां तो स्वयं साक्षात भगवान थे। भगवान ने क्या करा था, तो श्वेत हर्त मुक्ते महती से अंजनते स्थितो माधवम पांडवाश्च वै दिव्य शंको प्रदद्मतु। दूसरी ओर से श्वेत घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले विशाल रथ पर आसीन कृष्ण तथा अर्जुन ने अपने अपने दिव्य शंख बजा दिए। तो बहुत सुंदर शंखों की गर्जना हुई और इनके जो शंख थे उनका शंखनाद जो था वो फीका पड़ गया जब भगवान और अर्जुन के शंख बजे। तो वहां के जब शंख बजे तो इधर वाली पार्टी जो थी ऐसा हो गया जैसे इन्हें हार्ट अटैक आ जाएगा, तो बहुत ही ज्यादा परेशान हो गई। ठीक है, फिर क्या हुआ, उस समय हनुमान से अंकित ध्वजा वाले लगे रथ पर आसीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुष उठाकर तीर चलाने के लिए उद्यत हुआ और राजन धृतराष्ट्र के पुत्रों के को व्यू में खड़ा देखकर अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन कहे। तो अभी टर्न आने वाला है या कुछ होने वाला है, ध्यान से सुनिएगा। अर्जुन रेडी था। अर्जुन के रथ पर कौन आसीन था? अर्जुन के रथ पर भगवान तो थे ही, उसके सारथी बनकर आए थे, लेकिन उसके अर्जुन के रथ की जो ध्वजा थी उसके ऊपर कौन बैठा था? हनुमान जी बैठे थे। अर्जुन के रथ पर हनुमान जी बैठे हुए थे, सब जानते हैं। कोई मुझे बता सकता है कि दुर्योधन के रथ पर किसका चिन्ह था? हरे कृष्णा, आप लोग हैंड रेज भी कर सकते हैं, म्यूट भी कर सकते हैं, चैट बॉक्स में भी डाल सकते हैं। हरे कृष्णा, किसी को पता है? अच्छा, यस और नो में ही बता दीजिए।
माता जी पढ़ता था पर भूल गए।
भूल गए हैं आप, चलिए मैं बताती हूँ। दुर्योधन आ रहा है, चैट बॉक्स में भी कुछ आया है।
नहीं पता। अच्छा <laughs> मैसेज आया है, नहीं पता है। चलिए मैं बताती हूँ। तो धृतराष्ट्र, सॉरी दुर्योधन के जो अ, अ, वो था फ्लैग था, उसके ऊपर कौन बैठा था, किसका चिन्ह था उसके ऊपर? सांप का चिन्ह था। जैसा दुर्योधन का कैरेक्टर वैसा ही उसने चिन्ह ले लिया था। दुर्योधन के कैरेक्टर पे बना हुआ था, फ्लैग पे बना हुआ था सांप। तो अ, यहाँ अ, आशीर्वाद था किनका? हनुमान जी का। आशीर्वाद हनुमान जी वहाँ क्यों अंकित थे? क्योंकि साक्षात भगवान वहाँ खड़े थे, तो जहाँ भगवान होंगे उनके सेवक तो वहीं जाएँगे। और इसकी भी एक स्टोरी है। और स्टोरी में ये था कि द्रौपदी को कभी एक कमल का फूल चाहिए था, ब्रह्म कमल चाहिए था एक्चुअली, तो वो उसको भीम को बोलती है लेके आने के लिए। भीम उसे लेने के लिए जाते हैं, जंगल वगैरह से जाते हैं और जाके मतलब क्या कहते हैं वहां तक पहुँचने वाले होते हैं ब्रह्म कमल तक। तो होता क्या है कि बीच में एक बहुत वृद्ध वानर बैठा होता है। तो भीम कहते हैं आप यहाँ से हट जाओ। तो वानर कहता है अरे मेरी पूंछ उठा के वहाँ रख दो, मैं थक गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, और तुम यहाँ से निकल जाना। तो वो पूंछ उठाने का बहुत प्रयास करता है। द, अ, मतलब हजारों अम, हाथियों का बल उनके अंदर होता है भीम के अंदर, लेकिन वो पूंछ उनकी नहीं हिला पाते। तो फिर वो कहते हैं अरे आप हो कौन, मुझे दर्शन दो। तो जब हनुमान जी अपने स्वरूप में आते हैं और दर्शन देते हैं, और दोनों क्योंकि पवन पुत्र ही हैं, दोनों मिलते हैं और बहुत प्रसन्न होते हैं। और हनुमान जी फिर उन्हें आशीर्वाद देते हैं कि आपके एक विशाल युद्ध में मैं आपके साथ रहूँगा। तो वो अर्जुन जब भगवान वहाँ होंगे तो मैं साथ में होऊँगा। तो अर्जुन के रथ पर अपना, क्योंकि उन्होंने आशीर्वाद दिया था वो, तो उसको पूरा करने के लिए, भगवान की सेवा को पूरा करने के लिए आसीन हो जाते हैं किस पे? अर्जुन के फ्लैग पे। तो ये एक स्टोरी थी, लंबी है, शॉर्ट शॉर्ट में बता रही हूँ मैं आप लोगों को। तो ये स्टोरी है इसके पीछे। अर्जुन ने कहा, अभी अर्जुन ने क्या कहा, हे अच्युत कृपया करके मेरा रथ दोनों सेनाओं के बीच में ले चलें। यहाँ युद्ध की अभिलाषा रखने वालों को और शस्त्रों की इस महान परीक्षा, महान परीक्षा में जिनसे मुझे संघर्ष करना उन्हें देख सकूँ। अभी हो गया है टर्न शुरू, है ना। भगवान ने क्या कर दिया, अपनी माया का जाल फैला दिया है। जो योद्धा अर्जुन था जिसे तीर चलाना था और एक ही मूवमेंट ही जाने वाला था और तीर सीधे सीधे चल जाता, उस पर भगवान ने अपनी माया का जाल फैला दिया और अर्जुन को क्या कर दिया, मोहित करने वाले हैं भगवान। उसके मन में ये प्रेरणा डाल दी कि मेरा जो रथ है एक बार इस यो, सेना के बीच में ले जाकर खड़ा कर दीजिए। जैसे ही प्रभु उसका रथ ले जाने लगे तो भगवान भी बहुत समझदार, उन्होंने क्या करा, किसी के भी सामने खड़ा कर सकते थे रथ, दुर्योधन के सामने कर देते, कर्ण के सामने कर देते। भगवान ने क्या करा, उस रथ को ले जाकर खड़ा कर दिया किसके सामने, भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य के सामने। एक तरफ गुरु और एक तरफ पितामह है, दोनों को देखकर अर्जुन इमोशनल हो गया और इमोशनल हो गया तो जो भगवान की माया थी वो चल गई। यहाँ भगवान को अच्युत कहा गया। अच्युत का मीनिंग होता है जो अपने पद से कभी भी नहीं गिरते या जो अपने भक्तों को कभी भी गिरने नहीं देते, है ना। तो भगवान क्योंकि यहाँ सारथी बने हुए हैं यहाँ वर्ड का जो मीनिंग है बहुत इंपॉर्टेंट है। सारथी बने हुए हैं तो सारथी बनने का मतलब ये नहीं कि भगवान भगवान नहीं रहे, भगवान भगवान ही है और हमेशा भगवान रहेंगे। भगवान अपने भक्तों की इच्छा को पूरा करने के लिए उनके सारथी बनकर भी आ जाते हैं। यहाँ ये संदेश है। अर्जुन ने वहां पर दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्य अपने चाचा, ताऊ, पितामह, गुरु सबको देखा और शुभ चिंतकों को भी देखा। अभी अर्जुन क्या कहता है, दृष्टि में दृष्ट में एवं स्वजनम कृष्ण युयुत्सम सम उपस्थितम सीदंती मम गतानि मुखम च परिशुष्यति। अर्जुन ने कहा, हे कृष्ण, इस प्रकार युद्ध की इच्छा रखने वाले मित्रों संबंधियों अपने समक्ष उपस्थित देखकर मेरा शरीर कांप रहा है और मेरा मुंह सूख रहा है। अभी अर्जुन का प्रोग्राम शुरू हो गया, अर्जुन डरने लग गया है। हे कृष्ण, इस युद्ध में अपने ही स्वजनों को वध करने से तो मुझे कोई अच्छाई नहीं दिखाई देती और न ही उसमें किसी भी प्रकार की विजय के सुख की इच्छा मैं रखता हूँ। हे गोविंद, हमें राज्य सुख अथवा इस जीवन से क्या लाभ, क्योंकि इस सारे लोगों के लिए हम इन जिसके लिए हम इन्हें करना चाहते हैं वे इस युद्ध भूमि में खड़े हैं। हे मधुसूदन, जब गुरुजन, पितृगण, पुत्रगण, पिता, मामा, ससुर, पौत्र, साले, अन्य सारे संबंधी धन एवं प्राण देने के लिए तत्पर हैं और मेरे समक्ष खड़े हैं, फिर भी मैं इन सबको क्यों मारना चाहता हूँ? भले ही वो मुझे क्यों ना मार डाले, मैं मरने के लिए तैयार हूँ। भगवान ये मुझे मारेंगे, मैं मर जाऊंगा, मैं इन्हें क्यों मारूं? हे जीवों के पालक, मैं इन सबों से लड़ने के लिए तैयार नहीं हूँ, भले ही मुझे तीनों लोगों में क्यों ना मिल, तीनों लोग क्यों ना मिल जाए, इस पृथ्वी की तो बात ही छोड़ दो, भले धृतराष्ट्र के पुत्रों को मारकर मुझे कौन सी प्रसन्नता मिलेगी। तो कहते हैं ना, तेरा जादू चल गया, भगवान का जादू चल गया, और भगवान ने जो योद्धा युद्ध करने के लिए तैयार था उसको मोह में डाल दिया और उसने क्या कर दिया, भगवान के सामने एक तरीके से अपने एक्सक्यूज देने शुरू कर दिए। जैसे छोटा बच्चा होता है ना, मम्मा मुझे आज स्कूल नहीं जाना, पेट में दर्द हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है, मेरा होमवर्क नहीं हुआ, मैम डांटेंगे, ये होगा वो होगा, पचास चीजें बताता है ना। वही काम कौन कर रहा है, समझदार अर्जुन कर रहा है, क्योंकि अब वो भी एक छोटे बच्चे की तरह हो गया और, और एक्सक्यूजेस दे रहा है भगवान को, भगवान मुझे युद्ध नहीं करना, ये तो मेरा भाई है, ये तो मेरे ससुर है, ये तो मेरा साला है, ये तो कोई और है, ये तो मेरा मित्र है, अरे ये सब तो तुम्हारे सामने पहले भी थे, अभी क्यों आए, अभी क्यों दिखाई दिए? तो भगवान तो भगवान है ना, भगवान की लीला को कौन जान सकता है। तो अर्जुन भगवान की लीला में फंस गया। अभी सब आप कह सकते हैं ना कि अर्जुन मतलब तो बहुत महान योद्धा थे, उनके मन में विचार क्यों आए, क्योंकि ये भगवान की लीला थी, वरना अर्जुन भगवान के बहुत शुद्ध भक्त हैं, वो कभी भी किसी प्रकार के मोह में नहीं जा सकते। लेकिन भगवान ने अर्जुन को चुना था इस लीला के लिए, इसलिए वो भगवान के उस लीला का पार्ट बन रहे हैं और मोह में आ गए। अभी अर्जुन कहता है मेरे कुल का नाश हो जाएगा, सनातन कुल की परंपरा नष्ट हो जाएगी, इस तरह शेष कुल भी अधर्म में परिवर्तित हो जाएगा। वो कह रहा है कि अगर मैंने युद्ध करा तो मेरे जो कुल में बच्चे भी नहीं, कोई बचेगा नहीं, तो मेरी परंपराएं खत्म हो जाएंगी, आगे का कुल कैसे चलेगा। हे कृष्ण, जब अधर्म प्रमुख हो जाता है तो कुल की स्त्रियां दूषित हो जाती हैं। स्त्रीत्व के पतन से विष्णुवंशी अवांछित संतानें उत्पन्न होती है। तो जब पुरुष हमारे कुल में नहीं बचेंगे तो स्त्रियों को दूसरे लोग भोग करेंगे और वो दूषित हो जाएँगी और अवांछित संतानें उत्पन्न हो जाएँगी। तो वो कह रहा है कि मेरा तो मतलब पूरा का पूरा सब कुछ बेकार हो जाएगा, कुल ही खराब हो जाएगा। अवांछित संतानों की वृद्धि से निश्चय ही परिवार के लिए तथा पारिवारिक परंपरा को विनिष्ट करने वालों के लिए नारकीय जीवन उत्पन्न होता है। ऐसे पतित कुलों के पुरखे गिर जाते हैं क्योंकि उनके, उन्हें जल तथा पिंड दान देने की क्रियाएँ समाप्त हो जाती है। तो जब हमारे, हमारा कुल दूषित होगा, हमारी संतानें नहीं बचेंगी, तो जो पितृगण है उनको कौन वो देगा, पिंडदान उनके लिए कौन करेगा? तो मेरा तो सब कुछ वेस्ट हो जाएगा, ये युद्ध तो होगा ही होगा, यहाँ तो एक तरीके से कुल का नाश हो जाएगा, तो मैं इस युद्ध को कैसे कर लूँ? वो तो परेशान हो गया। संजय ने कहा, युद्ध भूमि में इस प्रकार कहकर अर्जुन अपना धनुष तथा बाण एक ओर रख दिया और शोक संतप्त चित्त से रथ के आसन पर बैठ गया। उसने क्या करा, अपना धनुष और बाण रख के वो अपनी बैक सीट पर बैठ गए कि मैं युद्ध नहीं कर सकता, और अपना माथा पकड़ लिया। और इसी प्रकार से हमारा जो ये चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन, ये यहाँ कंप्लीट होता है। अभी हमने सीन शुरू करा, आपको इंट्रोडक्शन दिया दुर्योधन का, धृतराष्ट्र का, संजय का, अर्जुन का, है ना। ये चार कैरेक्टर आपके सामने आ गए। द्रोणाचार्य भी आए, भीष्म पितामह भी आए, लेकिन वो कुछ बोले नहीं, है ना। तो ये चार कैरेक्टर आपके सामने आए, आपने एक सीन सेट कर लिया। अब किन की एंट्री होगी? अब कल जो एंट्री होगी वो होगी the supreme personality of Godhead, भगवान श्री कृष्णा। वो यहाँ पर इस सारी सिचुएशन को अपने अकॉर्डिंग डील करेंगे और वो संदेश, विशेष संदेश जो उन्हें पहुंचाना है वो हम तक पहुंचाएँगे। तो बने रहिएगा कल के अध्याय में और जानने का प्रयास करिएगा कि भगवान क्या कहेंगे अब अर्जुन को। तो ये जो क्लाइमेक्स इसको बना के, क्लाइमेक्स नहीं, क्या, क्या कहते हैं उसको, इंटरेस्ट इसको बना के रखिएगा और कल हम इसको रिवील करेंगे कि कल भगवान क्या बोलने वाले हैं। तो मिलेंगे आपसे कल फिर से एक नए अध्याय में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण माता।